साथियों, हम लोगों ने पिछला क्लास में फिनिश कर दिया था, ठीक है ना। लास्ट हम लोग पिछला क्लास में हम लोग नली के बारे में पढ़े थे और आज की क्लास में हम लोग दुर्ग के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है ना। जो शहर ऊंचाई पर बनाया गया था हम लोग उसको क्या बोलते हैं, दुर्ग बोलते हैं। यहाँ पर लिखा है कि दुर्ग में हमें ऐसी संरचनाओं के साक्ष्य मिलते हैं। देखिए साथियों, जो दुर्ग है ना उस पर कुछ ऐसी चीज़ें मिली है ना कि जो कि समझिए तो बहुत फेमस चीज़ है, जिनका प्रयोग संभवतः विशिष्ट सार्वजनिक प्रयोजनों के लिए किया जाता था। मतलब कि दुर्ग पर जो चीज़ें मिली है समझिए तो इसका इस्तेमाल ना तर त्यौहार में किया जाता था, ठीक है ना। मतलब कि हमेशा रेगुलर नहीं यूज होता था। इनमें एक माल गोदाम क्या मिला है, दुर्ग पर माल गोदाम मिला है, ठीक है ना। माल गोदाम, माल गोदाम जो है ना इसकी ऐसी विशाल संरचना है जिसके ईंटों से बने केवल निचले हिस्से से, से जबकि ऊपरी हिस्से जो संभवतः लकड़ी के बने थे बहुत पहले ही नष्ट नष्ट हो गए थे। साथियों, जो दुर्ग पर माल गोदाम मिला है, दुर्ग के जो माल गोदाम है ना वह नीचे जो था ना उसका जो फर्श था, जो नीचे का जमीन था उसको ईंटा से बनाया गया था और जो ऊपर का था उसको लकड़ी से बनाया गया था। तो समय के अनुसार लकड़ी तो खराब हो गया, सड़ के खत्म हो गया, ईंटा बचा था, तो जिसके चलते अभी भी वो ईंटा है, ठीक है ना, लकड़ी नहीं है। और यह बहुत विशाल था, बड़ा था। और यहाँ पर देखिए दुर्ग के क्या बोलते हैं, माल गोदाम के साथ साथ एक स्नान घर भी मिला है। क्या मिला है, स्नान घर। हम लोग किसके बारे में बात करें तो मोहनजोदड़ो शहर के बारे में बात करें, ठीक है ना। हम लोग हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ रहे हैं लेकिन इस शहर के बारे में पढ़ रहे हैं तो मोहनजोदड़ो शहर के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। साथियों, अगर बात करें जो वो थीम मिला था स्नान घर, उसका आकार कैसा था साथियों, उसका आकार था आयताकार, ठीक है ना। उस स्नान घर का आकार कैसा था, आयताकार था, जो चारों ओर से एक गलियारे से घिरा हुआ है। ये जो अथी है ना विशाल स्नान घर, वो चारों ओर से कैसा था, एक गलियारे से घिरा हुआ था, ठीक है ना। जलाशय के तल पर जाने के लिए इसकी उत्तरी और दक्षिणी भाग में दो सीढ़ियाँ बनी थी। जलाशय में यानी उस स्नान घर के अंदर जाने के लिए, जलाशय में जाने के लिए दो सीढ़ियाँ बनाई गई थी नीचे की ओर जाने के लिए, ठीक है ना, एक उत्तर में और एक दक्षिण में।
जलाशय के किनारे पर ईंटें को जमा कर तथा चिप्स जिप्स के गारे के प्रयोग से इसे जलबद्ध किया गया था। इसके तीनों ओर कक्ष बने हुए थे, जिनमें से एक बड़ा कुआं था। जलाशय से पानी एक बड़े नाले में बहता था। साथियों जो देखिए यहाँ पर दिख रहा है आपको ना, इसको हम थोड़ा बड़ा कर दे रहे हैं, यही है आपका अथी विशाल स्नानघर, ठीक है ना। यही है आपको जो दिख रहा है ना, यही वाला है विशाल स्नानघर, ठीक। इधर जो आपको दिख रहा है ये साइड में ना, ये जो आपको दिख रहा है ना इधर, इसके ये सब रूम है, ठीक है ना। इधर रूम है और इधर गलियारा है, सब चारों इसके इसके चारों तरफ ना गलियारा है। इस स्नान घर के अगल बगल गलियारा है। और जो इधर ये जो रूम है ना इधर, इसमें एक ना बहुत बड़ा कुआँ था, ठीक है ना। और जो इस जो ये वाला है स्नान घर ना, इसके उत्तर की ओर एक ये गली जो है ना इधर, इसके इधर भी छोटी संरचना थी जिसमें आठ घर बने हुए थे, ठीक है ना। इन आठों घर में भी स्नान घर थे। आगे दिखाएगा, हम आपको दिखाएंगे इसका क्या बोलते हैं, दिखाएंगे आपको फोटो स्नान घर का, ठीक है ना। यहाँ सीढ़ियाँ बाकी रहेगा ना। देखिए ये सीढ़ियाँ है, ये जब आपको दिख रहा है ना, ठीक मुड्डी लेखा दिख रहा है, मुड्डी लेखा साथियों, ये आपको दिख रहा है ना, ये सीढ़ियाँ है और ये भी सीढ़ियाँ है, ठीक है ना। उत्तर दक्षिण दिशा में बना है, उत्तरी और दक्षिण भाग में दो सीढ़ियाँ बनी थी, ठीक है ना। आगे प्रश्न प्रश्न बोला, वो लिखा है कि जिनमें एक बड़ा कुआं था, ठीक है ना। जलाशय से पानी एक बड़े नाले में बह जाता था। कुआं तो हो गया, कुआं किस लिए था भाई साहब, तो उस जलाशय में पानी भरने के लिए, ठीक। दूसरी ओर एक अपेक्षा की छोटी संरचना जिनमें आठ स्नानघर बनाए गए थे। एक गलियारे के दोनों ओर चार स्नानघर बने थे। प्रत्येक स्नानघर से नलियां गलियों के साथ बने नलियों के, हम आपको बता ना दिए, यही तो लिखा है, मतलब कि ये क्या लिखा है, जो ये आपको विशाल स्नानघर दिख रहा है ना, इसका हम आपको फोटो दिखा दे रहे हैं साथियों। ये जो दिख रहा है ना, यही है स्नानघर, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर इसको सीढ़ी दिख रहा है ना, एक ये वाला सीढ़ी आपको दिख रहा है यहाँ पर एक ये, और ये जो सीढ़ी दिख रहा है ना ये है। और उधर किनारे किनारे मतलब गलियारा था, इसे बना हुआ था इसके किनारे किनारे, ठीक है ना। और उत्तर दिशा में और एक मतलब कि ऐसा ही छोटा सा जगह था, उधर बनाया गया था छोटा छोटा स्विमिंग पूल, ठीक है ना। देख लीजिए ये भी है, यहाँ पर है, दिख रहा है आपको, यही है जलाशय, ठीक, स्नान घर। यहाँ पर आगे हमारा लिखा है सामाजिक भिन्नताओं का अवलोकन, ठीक है ना, सावधान, मतलब थोड़ा हम लोग उसको हड़प्पा सभ्यता के लाशें जो थे ना उसके बारे में पढ़ लेते हैं।
देखिए यहाँ पर लिखा है कि पुरातत्वविद यह मा यह जानने के लिए कि क्या किसी संस्कृति विशेष में रहने वाले लोगों के बीच सामाजिक तथा आर्थिक भिन्नताएं थी, सामान्यतः कई विधियों का प्रयोग करते हुए इन्हीं विधियों में से एक शवदानों का अध्ययन किया है। साथियों ये पुरातत्व भी सोच रहे हैं जिस तरह से आजकल के लोग ऊंच नीच जात पात भेदभाव, गरीब अमीर का जो भेदभाव रखते हैं, क्या हड़प्पा सभ्यता के लोग भी ये सब भाव रखते थे? तो उन्हीं तो इन्हीं चीज़ के बारे में जानकारी के लिए उन लोगों ने शवदानों जो लाशें थी ना हड़प्पा सभ्यता के, उसके बारे में रिसर्च करना शुरू किया। तो जब रिसर्च किया तो देखिए आगे क्या होता है। बोल रहा है कि इन्हीं विधियों में से शवदानों का अध्ययन किया, ठीक है ना। मिस्र के विशाल पिरामिडों जिनमें से कुछ हड़प्पा सभ्यता के समकालीन थे। साथियों हड़प्पा सभ्यता के समकालीन सभ्यता कौन थी? मिस्र की सभ्यता, ठीक है ना। अब आप बोले समकालीन क्या होता है? समकालीन में साथियों मतलब उसके समरूप, कहने का मतलब ये है जिस तरह से आज भारत देश है ना अस्तित्व में, तो आज अमेरिका भी अस्तित्व में है, यानी भारत जो है ना अमेरिका का समकालीन है, या या अमेरिका जो है भारत का समकालीन है, ठीक है ना। मतलब जब हड़प्पा सभ्यता था ना तो उसी समय भी मिस्र की सभ्यता थी। तो हड़प्पा सभ्यता के समकालीन सभ्यता का नाम क्या है? मिस्र की सभ्यता, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर जो है ना ये जो मिस्र के पिरामिड में, यहाँ पर जो है मिस्र के पिरामिड राजकीय शवदान थे। जो मिस्र के पिरामिड थे ना साथियों, वहाँ पर उस पिरामिड में ना जो वहाँ के राजा थे ना उसकी लाशों को रखा गया है, जिसको मम्मी बोला जाता है, ठीक है ना। और वहाँ पर बहुत सारे धन दफनाया गया था उस पिरामिड में, आपके बुक में लिखा है। बोल रहा है कि हड़प्पा स्थलों से मिले शवदानों शवदानों में आमतौर पर मृतकों को गर्त में दफनाया जाता था। साथियों जो हड़प्पा सभ्यता में मिला है ना लाश, उसको अधिकांश मात्रा में देखा गया तो उसको जमीन में मतलब कि एक गड्ढा खून के और दफना दिया गया था। कभी कभी शवदान गर्त की बनावट एक दूसरे से भिन्न होती थी। साथियों जो उस गड्ढे को खून कर दफनाया जाता था तो कभी कभी ना कुछ कुछ जगहों पर मतलब कि भिन्न मिली है, ठीक है, अलग दूसरे किस्म की मिली है। कुछ स्थानों पर गर्त की सतहों पर ईंटें की चिनाई की गई थी। ठीक है, जो गर्त थे ना कुछ स्थानों पर ना नीचे जो था ना उसका गर्त का फर्श, उसको ना ईंटा से मतलब कि एथी कर दिया था, नीचे ईंटा बिछा दिया था और कहीं पर नहीं बिछाया था। ये वित्त सामाजिक भिन्नता को और संकेत करती है, कहना ठीक कठिन है। तो आप कह सकते हैं कि देखिए आप तो यहाँ पर ये देखें कि कुछ जगहों पर ए, मतलब कि ए, नीचे मीट ईंटा बिछा के ऊपर से लाश को रख दिया गया है, उसके ऊपर फिर से ढक दिया गया है। और कुछ जगहों पर नीचे ईंटा नहीं बिछाया गया था। तो आप क्या कह सकते हैं, आपको क्या समझ में आ रहा है? मतलब कि जरूर कुछ ना कुछ तो उस समय में भी ये सब भिन्नता होगी, ऊंच नीच का या अमीर गरीब का हो सकता है। आप कह सकते हैं, आप सोचिएगा, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको बता दिया गया कि वहाँ के जो गरते थी नीचे ईंटा बिछा दिया था, मतलब ईंटा के चूड़ों को बिछा दिया गया था और कुछ में नहीं बिछाया गया था। आप पता कीजिएगा, अपने मन से सोचिएगा। यह जो आपको दिख रहा है ना, यह एक तांबा है, तांबा का दर्पण है, शीशा है, ठीक है ना, ऐनक है तांबा का। साथियों लिखा है कि कुछ कब्रों में मृदभांड तथा आभूषण मिले जो संभवतः एक ऐसी मान्यता की ओर संकेत करते हैं जिसके अनुसार इन वस्तुओं का मृत्युपरांत प्रयोग किया जा सकता है। कुछ स्थानों पर साथियों क्या क्या मिला है, कुछ कब्रों में मृदभांड तथा आभूषण मिले हैं। कुछ कब्रों में क्या मिला है, मृदभांड, मिट्टी के बर्तन और आभूषण मिले, जो एक ऐसी मान्यता की ओर संकेत करते हैं जिसके अनुसार इन वस्तुओं को मृत्यु के बाद भी दफनाया जाता था। साथियों कुछ कुछ जगहों पर जो मतलब कि खोदा गया ना जगहों पर, तो जो लाशें मिली ना वहाँ पर ना लाशों के साथ में ना मिट्टी के बर्तन और अथी आभूषण भी मिला है। तो जिसके चलते यह संकेत करता है कि मतलब कि साथियों जब वो लोग मरते थे तो वो अपने साथ में कुछ चीज़ें उनको दफनाया जाता था। आजकल के लोग भी करते हैं ऐसा, ऐसा हम सुने हैं, मतलब कि देखे तो ना है, सुने हैं कि जिसको जो ज़्यादा पसंद था ना, जो मर गया ना तो उसके साथ भेज दो उसको, मतलब आदमी को नहीं सामान उसके डाल दो उसके बगल में। उस समय लोग करते थे और अभी भी कर रहे हैं। आपको हम अभी दिखाएंगे फोटो, थोड़ा इसको हम कवर कर रहे हैं, जिसके अनुसार इन वस्तुओं का मृत्युपरांत उपयोग किया जा सकता था। पुरुषों और महिलाओं दोनों के सावधानों से आभूषण मिले हैं। साथियों पुरुष और महिलाओं दोनों के सावधानों से आभूषण मिले हैं। और उन्नीस सौ अस्सी के दशक, उन्नीस सौ अस्सी के अगल बगल के, ठीक है ना, उन्नीस सौ अस्सी के अगल बगल जब हड़प्पा के कब्रिस्तान में उत्खनन हुआ ना, तो एक पुरुष के खोपड़ी के बगल में एक शंख मिला, ठीक है ना, शंख के तीन छल्ले, जिस पर एक प्रकार के मनके तथा सैकड़ों की संख्या में सूक्ष्म मनके से बना एक आभूषण मिला था। साथियों जब उन्नीस सौ अस्सी के अगल बगल हड़प्पा में, हड़प्पा के कब्रिस्तान में जब खुदाई किया गया ना, तो एक व्यक्ति के मूड़ी के पास क्या मिला, एक छोटा शंख मिला, ठीक है ना, शंख, शंख के तीन छल्ले मिले, जिस पर एक प्रकार का मतलब कि डिजाइन बनाया गया था। उन और उसके बगल में ना मनके के तथा सैकड़ों छोटे छोटे मतलब कि आभूषण बना के मतलब कि रखा गया था। जिस तरह माला है ना उसी प्रकार का रखा गया उसके बगल में, मूड़ी के बगल में रखा गया था।
कहीं कहीं पर मृतकों को तांबे के दर्पण के साथ दफनाया गया था, परंतु कुल मिलाकर ऐसा लगता है कि हड़प्पा सभ्यता के निवासी का मृतकों के साथ बहुमूल्य वस्तु दफनाना विश्वास नहीं था। साथियों ये जो आपको दिख रहा है ना, यह एक तांबा दर्पण है, ठीक है ना, तांबा का, जो कि दफनाया गया था हड़प्पा सभ्यता के लोगों के बगल में। देखिए अगर हम बात करें तो हड़प्पा सभ्यता के लोग ना ये कुल मतलब कि जब मरते थे तो अपने आसपास कुछ मतलब चीज़ें दफनाते थे, ठीक है ना। हाँ, लेकिन यहाँ पर बात एक और है कि जो जो मतलब जो महंगा चीज़ था उसको नहीं दफनाते थे, छोटा मोटा चीज़ को डाल देते थे, ठीक है ना। हम आपको दिखा रहे हैं फोटो ठीक है, ये दिख रहा है आपको, यह हड़प्पा सभ्यता से मिला है एक लाश है। इसके बगल में देखिए मन के उनके रखे हैं ना, ये देखिए ये एक जोड़ा है स्त्री और पुरुष का, साथ में दफनाया गया है। ये तो आपको ये तो मोहनजोदड़ो मोहनजोदड़ो का है साथियों, स्नान घर है। ये देखिए हड्डियों मतलब कि शरीर के पास में मिट्टी के बर्तन सब रखा हुआ है ना, दफनाया गया है, इसको भी साथ में दफनाया गया है। ये देखिए ये आभूषण है, ठीक है ना, हड़प्पा सभ्यता के लोगों का ये है आभूषण। जिस तरह से आप पहनते हैं ना सोना चांदी का, तो उस समय के लोग ये उनका ये आभूषण था। कितना मस्त लग रहा है, अच्छा तो लग ही रहा है झकास। ये देखिए ये जो आपको दिख रहा है ये गाढ़ा है, गाढ़ा है, ठीक है ना, ये वाला। ये जो साथियों आपको दिख रहा है यह घाड़ा है, ठीक, और ये है आभूषण है, ये माला वाला है, देख लीजिए गर्दन में लगाने वाला है, ये चीज़ है। ये हम आपको बताया था ना अवतल चकिया है, ये वाला देखिए ये अवतल चकिया है साथियों, यह है अवतल चकी, ठीक है ना। देखिए इस पर कैसे, और ये देखिए हड़प्पा सभ्यता के औजार मिला है फसल काटने वाला, देख लीजिए कुछ ऐसा ही था। और ये है, ये जो है ना हम आपको दिखाएंगे, ये संचय है, मतलब कि संचय शब्द उसके लिए हम प्रयोग करते हैं। ये देखिए जिस तरह से मान लीजिए कि हमारे पास ना सोना वोना है, तो कैसे पहले के लोग ना सोना को मिट्टी के बर्तन में रख के घड़ा में जमीन में गाड़ देते थे, या मतलब कहीं रखते थे शांति से। अब मान लीजिए जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे अपने बहुमूल्य वस्तुओं को रखें घड़ा में रख रखते थे हमेशा के, हाँ रखते थे काम के लिए, और जब काम नहीं आता होगा तो उसी में रहने देते थे। तो ऑटोमेटिक जब सब मर गए तो भाई साहब जो सामान रखा गया था वो तो सब उजे रहेगा, तो जब तक कोई नहीं छुएगा जब तक वो सामान उजे रहेगा। तो संचय शब्द इसी के लिए हम प्रयोग करते हैं। हड़प्पा सभ्यता से जितने भी बहुमूल्य वस्तु आभूषण मिले सब ऐसे ही रखे हुए मिले थे, एक जगह घड़े में रखे हुए मिले थे। ये देखिए ये घड़ा है, कैसे इसको मतलब कि कितना बारीकी से इसको निकाला जा रहा है मिट्टी में। देखिए देखिए एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है। ये है हड़प्पा के बैलगाड़ी, ठीक है ना। आपको हम दिखाएंगे आगे, इस, इसके आगे है, इसके बारे में आगे क्लास करेंगे, ठीक। यहाँ पर विलासत की वस्तु की खोज के बारे में पढ़ेंगे। देखिए विलासत की वस्तु जो मतलब सुख भोग आराम बोलिए, ठीक है, ठीक है ना, इसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। लिखा है कि सामाजिक भिन्नता को पहचानने की एक अन्य विधि है ऐसी पुरावस्तुओं का अध्ययन जिन्हें पुरातात्विक मोटे तौर पर उपयोगी तथा विलास की वस्तु में वर्गीकृत करते हैं। साथियों सामाजिक भिन्नता के बारे में अगर पुरातात्विक पता करने के लिए दो भागों में बांट दिए। पहले के एक उपयोगी मतलब जो लोग प्रति प्रतिदिन जो उपयोग करते थे ना वो उसके अलग कर दिए और एक विलासित की वस्तुएं अलग कर दिए। पहले वर्ग में रोजमर्रा के उपयोग की वस्तुएं सम्मिलित है जिन्हें पत्थर अथवा मिट्टी जैसे सामान्य पदार्थों से आसानी से बनाया जा सकता है। जो समाज की भिन्नताओं को पहचानने के लिए पुरातत्वविद ने दो भागों में विभाजित कर दिया। एक वो जो कि विलास की वस्तु है, ठीक है ना, और जो कि रो, रोजमर्रा जिंदगी में आपको इस्तेमाल हुए होते हुए वस्तुएं उसके बांट दिया, और एक विलास की वस्तुएं बांट दिया। साथियों ये जो है ना पहले वर्ग में, पहले वर्ग में किसको बांटा, रोजमर्रा के उपयोग की वस्तुएं जी वस्तुएं सम्मिलित है जिन्हें पत्थर अथवा मिट्टी से जैसे पदार्थों से आसानी से बनाया जा सकता है। रोजमर्रा में कौन भर दिया, किसको बांट दिया रोजमर्रा में, उसको जो कि पत्थर और मिट्टी से जो आसानी से बन जाए उसको एक और कर दिया, और जो थोड़ा सा मतलब कि बहुत मेहनत लगता है और उसको बनाने में बहुत समय लगता है और समझिए तो बहुत कम बनता है, उसको एक बांट दिए, दो प्रकार बांट दिए। इनमें चकिया, मृदभांड, सुइया, झावा आदि शामिल है। ये वस्तुएं सामान्य रूप से बस्तियों में सर्वत्र पाई गई है। पुरातात्विक उन वस्तुओं को कीमती मानते हैं जो दुर्लभ हो अथवा महंगी स्थानीय स्तर पर अनुबंध अथवा जटिल तकनीकों से बनाई हो। साथियों पुरातात्विक उन वस्तुओं को महंगी मानते हैं जिसको मतलब दुर्लभ क्या रेयर, मतलब कि उसके जैसा मतलब कि अब बनबे नहीं करेगा, गारंटी ना है कि वैसे ही बनेगा, ठीक है ना, बहुत मेहनत लगेगा उसको बनाने के लिए, तो उसको हम लोग दुर्लभ बोलते हैं, रेयर, ठीक है, समझ गए ना। जो चीज़ें बनाने में कठिन और ज़्यादा समय लगती थी, जो कि मतलब कि दोबारा बनाना संभव नहीं था, संभव था लेकिन थोड़ा सा मेहनत ज़्यादा लगता था, तो उसको हम लोग दुर्लभ में रखते थे, ठीक है ना, विरासत की वस्तु में।
स्थानीय उपलब्ध पदार्थ जटिल से इस प्रकार फयंस, ये जो आपको दिख रहा है ना, दिखाएंगे आपको, इस प्रकार फयंस, फयंस के छोटे पात्र संभवतः कीमती माने जाते थे क्योंकि इन्हें बनाना कठिन था। ये जो आपको दिख रहा है ना, ये एक फयंस का माटका बना हुआ है, ठीक है ना। ये फयंस किस चीज़ से बनता है, तो यहाँ पर देखिए फयंस किस चीज़ से बनता है लिखा हुआ है, घिसी हुई रेत अथवा बालू तथा रंग और चिपचिपे पदार्थ के मिश्रण को पकाकर बनाया गया पदार्थ फयंस इससे बनता था, इन चीज़ों से। इसको बनाने में बहुत मेहनत लगता था, इसीलिए ना इसको हम लोग मतलब कि एथी में रख लिए हैं, दुर्लभ में। देखिए संचय शब्द यहाँ पर लिखा है ना, हम आपसे बोले ना संचय शब्द उसके लिए है। देखिए यहाँ पर संचय शब्द है ना, संचय शब्द मतलब कि लोगों द्वारा सर्वाधिक पूर्व अधिकतम पात्रों जैसे कि घरों में रखी गई वस्तुएं के लिए प्रयोग किया जाता है। ऐसे संचय आभूषण के हो सकते हैं अथवा धातु कर्मियों द्वारा। देखिए ये संचय शब्द उसके लिए है, जैसे मान लीजिए कि अभी हम यहाँ पर मान लीजिए हमारे पास मोबाइल है, ठीक, इस मोबाइल को हम अपने बॉक्स में रख दिए, अब हम बाई चांस हम उस मोबाइल को हम नहीं हटाए वहाँ से, चाहे वो तो मेरा मर्जी हम हटाए चाहे नहीं हटाए, तो जब तक मान लीजिए हम उसको नहीं हटाएंगे तो वो तो वहीं तो रह जाएगा जब तक कि कोई दूसरा व्यक्ति उसको छू न ले। तो ऐसा ही सब मतलब कि वस्तुओं को रखा गया था घरों में, तो जिसके चलते हम लोग संचय शब्द का इस्तेमाल करते हैं। लिखा है यहाँ पर, यदि हम ऐसी पूरा वस्तुओं के वितरण का अध्ययन करें तो हम पाते हैं कि महंगे पदार्थ से बनी दुर्लभ वस्तुएं सामान्यतः मोहनजोदड़ो और हड़प्पा जैसी बड़ी वस्तुओं में केंद्रित है। साथियों यहाँ पर लिखा है जो है ना, जो फायंस जो चीज़ें बनती है, फयंस से, फयंस के जो मटके बनते हैं, यह कहाँ पर है, मतलब कि बात करें ना मोहनजोदड़ो हड़प्पा जैसे बड़ी बस्तियों में केंद्रित है। यह हर जगह नहीं बनती थी, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा यही दो जगह बनती थी, मतलब कि ये मुख्य मेन यही समझिए तो यही था इसका। और छोटी बस्तियों में बिरले ही मिलती थी, समझिए तो छोटी बस्ती में कहीं मिलेगी कहीं ना मिलेगी तो गारंटी ना है, लेकिन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो मिलती थी। उदाहरण के लिए फयंस से बने लघु पात्र जो संभवतः सुगंधित द्रव्यों के पात्रों के रूप में प्रयुक्त होते थे, अधिकांश मोहनजोदड़ो और हड़प्पा से मिले और कालीबंगा जैसी छोटी बस्तियों से बिल्कुल नहीं मिली है। ये जो फयंस की चीज़ें हैं ना, फयंस के मटके जो है ना, यह कहाँ से मिली है, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जगहों से मिली है, लेकिन कालीबंगा से तो कुछ नहीं मिला है। ये सब जो है ना फयंस कालीबंगा से मिलवे नहीं किया है। कालीबंगा कहाँ पर है, तो यह है राजस्थान में।
सोना भी दुर्लभ तथा संभवतः आज की तरह कीमती था। हड़प्पा स्थलों से मिले सभी आभूषण संचयों संचयों से प्राप्त हुए थे। देखिए यहाँ पर लिखा है ना, लास्ट में लिखा है ना कि हड़प्पा हड़प्पा स्थलों से मिले सभी आभूषणों संचयों से प्राप्त हुए थे। हड़प्पा स्थल जितने भी मिले हैं ना, क्या आभूषण, वो कैसे मिले हैं, तो घड़े में रखे हुए थे, वैसे ही मिले थे। मतलब एक जगह स्थिर से किसी बर्तन में रखा गया था, वहीं से सब चीज़ें मिली। ये सब आभूषण जो मिला है ना, फेंका उका नहीं मिला कि उधर फेंका है तो उधर फेंका नहीं, उसको एक जगह रखा गया था और वहीं से मिला है, उसको रख दिया गया था वहीं से, तो वहीं से वहीं पर था। समझिए तो लोग ना बाक्सा, जिस तरह से आजकल हम लोग बाक्सा का इस्तेमाल करते हैं, तो उस समय के लोग बाक्सा के जगह पर घड़ा का इस्तेमाल करते थे। अपने कीमती जो चीज़ें थी ना उनकी, उसको घड़ा में रख देते थे, तो वहीं से सोने आभूषण मिला है हड़प्पा सभ्यता के। यहाँ पर लिखा है कि मानचित्र एक में चन्हुदड़ो को चिन्हित कीजिए। मोहनजोदड़ो 125 हेक्टेयर की तुलना में एक बहुत छोटी सात हेक्टेयर की बस्ती है, जो लगभग पूरी तरह से शिल्प उत्पादन में संलग्न थी। साथ ही यहाँ पर लिखा है, देखिए मोहनजोदड़ो कितना हेक्टेयर में फैला था, तो 125 हेक्टेयर, और, और जो चन्हुदड़ो कितने हेक्टेयर में फैला था, तो वो सात हेक्टेयर, ठीक है ना। चन्हुदड़ो एक छोटी बस्ती थी जो कि शिल्प उत्पादन के एक महत्वपूर्ण थी चन्हुदड़ो। शिल्प कार्यों में मनके बनाना, शंख का कटाई, धातु कार्य, मुहर मनके मुहर निर्माण तथा बाट बनाना सम्मिलित है। शिल्प में देखिए, शिल्प उसको शिल्पकारी किसको बोलते हैं, जो अपने हाथों से बनाता है, आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर बोलते हैं उसको ना, हाँ आर्किटेक्चर बोलते हैं, अपने हाथों से बनाता है। मनकों के निर्माण में प्रयुक्त पदार्थों का उल्लेखनीय है। देखिए जो मनके थे ना, उसको बनाने के लिए किस किस चीज़ों का इस्तेमाल होता था। कार्नेलियन जो कि एक लाल रंग का होता है, सुंदर लाल रंग का होता है, जैस्पर, अस्टिप्टक, क्वार्ट्ज तथा सेलखड़ी जैसे पत्थर। ये जब जो है ना कार्नियल जो है ना, कार्नियल, जैस्पर, ये सब अस्टफिट, कार्टेज या सेलखड़ी एक पत्थर है, ठीक है ना। इन सबसे मनके बनती थी। कार्नियल सुंदर लाल रंग का होता है। तांबा, कांसा, सोने जैसी धातुएं तथा शंख, फयंस और पक्की मिट्टी सभी का प्रयोग मनके बनाने में होता था, ठीक है ना। ये जो चीज़ें है ना, तांबा है, कांसा है, सोना है, ये सब धातु जो है ना, फयंस और पक्की मिट्टी का मनके बनाने में प्रयोग होता था, ये सब चीज़ें का।
कुछ मनके दो या उससे अधिक पत्थरों को आपस में जोड़कर बनाए जाते थे। कुछ मनके को दो पत्थर मिला के या फिर उससे और सारे बहुत सारे पत्थर को मिलाकर बनाया जाता था। और कुछ सोने के टोप वाले पत्थर के होते थे। इनके कई आकार होते हैं, जैसे कि चक्राकार, बेलनाकार, गोलनाकार, ढोलाकार तथा खंडित। जो मनके थे ना, मनके उसकी ये आकार बोले कि मतलब इस आकार का थे। चक चक्राकार थे, बेलनाकार थे, गोलनाकार, ढोलाकार और भिन्न भिन्न प्रकार के थे। ये देखिए औजार है और मनके, ये देखिए मनके, ये एक माला है। ये वाला जो दिख रहा है बड़ा वाला ना, ये एक माला है। साथियों जो ये जो देख आप इसको देख रहे हैं, इस पे जो चित्रकारी दिया है ना, इसको हाथों से बनाया गया था, ठीक है ना, इसको हाथों से बनाया गया था। मनके बनाने की तकनीकों में प्रयुक्त पदार्थों के अनुसार भी भिन्नताएं थी। देखिए जो मनके बनाने के जो हम अभी पीछे तीन चार गो पत्थर का नाम आपको बताएं, तो वो जो पत्थर थे ना, उन सब की अपनी अपनी क्वालिटी थी, ठीक है ना। हर चीज़ की अपनी क्वालिटी होती है, तो उनकी भी एक क्वालिटी थी। सेलखड़ी जो एक बहुत मूल्यवान पत्थर है, पर आसानी से कार्य हो जाता है। सेलखड़ी एक पत्थर है। हड़प्पा सभ्यता का मुहर किस पत्थर से बनी थी? तो सेलखड़ी नामक पत्थर से बनी थी। यह जो पत्थर है ना सेलखड़ी, एक मुलायम पत्थर है, इस पर आसानी से आप काम कर सकते हैं। कुछ मनके सेलखड़ी चूर्ण के लेप को सांचे में ढाल कर तैयार किए जाते थे। जो सेलखड़ी था ना, उसको तोड़ कर, मतलब कि छोट जो जब वो आसानी से टूट जाता था तो उसको तोड़ फाड़ कर ना आसानी से उसको चूर्ण जो उसका धूल बचता था ना, उससे भी मानका बनाते थे एक सांचे में रखकर। यह प्रश्न प्राचीन तकनीकों का अध्ययन करने वाले पुरातत्वविदों के लिए एक पहेली बना हुआ है कि देखिए जो सेल खड़ी के सूक्ष्म मनके कैसे बनाए जाते थे, यह प्रश्न प्राचीन तकनीकों का अध्ययन करने वाले पुरातत्वविदों के लिए पहेली बना हुआ है। सेल खड़ी जो है ना, पत्थर के छोटे छोटे मनके कैसे बनाते थे, यह बहुत बढ़िया से जानकारी नहीं मिला है पुरातत्वविदों को। पुरातत्वविदों द्वारा किए गए प्रयोगों ने यह दर्शाया है कि कार्नेलियन का लाल रंग, देखिए कार्नेलियन एक पत्थर है, ठीक ना, पीले रंग का कच्चे माल तथा उत्पादन के विभिन्न चरणों के में मनकों को आग में पकाकर प्राप्त किया जाता था। पुरातत्वविद ने जब इधर से उधर खोज किए, मतलब जब रिसर्च किए, तब देखे ना लास्ट में ना, जो ये मनका था ना, उसको ना आग में पका कर बनाया गया था।
पत्थर के पिंडों को पहले अपरिष्कृत आकारों में तोड़ा जाता था और फिर बारीकी से शल्क निकाल कर इन्हें अंतिम रूप दिया जाता था। साथियों, मनके बनाने के लिए जो बड़े बड़े पत्थर थे उनको तो पहले छोट किया जाता था और उसको छोट करने के बाद उसमें बढ़िया से उसका नया रूप दिया जाता था। घिसाई, पॉलिश और इनमें छेद करने के साथ ही यह प्रक्रिया पूरी होती थी। जा इसको जो उसमें जो मनके थे उसमें कहाँ पर छेद करना है और पॉलिश कैसे करना है, ये सब प्रक्रिया होती थी। देखिए ये जो इसके जो औजार थे ना छेद करने वाले मिले हैं, कहाँ पर मिले हैं? चन्हुदड़ो, लोथल और हाल ही में धौलावीरा से छेद करने के लिए विशेष उपकरण मिले। ठीक है ना, मनकों में छेद करने के लिए विशेष उपकरण कहाँ से मिले? चन्हुदड़ो, लोथल और धौलावीरा से। यदि आप मानचित्र एक में नागेश्वर तथा बालाकोट को चिन्हित करें तो आप पाएंगे कि ये बस्ती समुद्र के तट के समीप स्थित है। ये शंख से बनी वस्तुएं जिनमें चूड़ियाँ, करचिया तथा पचीकरी वस्तुएं सम्मिलित है के निर्माण के विशेष केंद्र थे। साथियों ये कौन कौन हमको नागेश्वर और बालाकोट को देखेंगे ना, एक देखिए हम देख रहे हैं अपने मैप में, ये जो मैप है ना आपको इसमें देगा, पहले का मैप में दिखेगा। यहाँ पर आपको कुछ छोटा चीज दिखेगा, यहाँ पर आपको नागेश्वर दिखा है और ये बालाकोट दिखा है। ये कहाँ पर है, इसका लोकेशन देखिए तो इसका इसका लोकेशन किधर है, यह समुद्र के नज़दीक है ना, ठीक। और ये देखिए यहाँ पर ये है हड़प्पा, ये मोहनजोदड़ो है और इसके ऊपर थोड़ा सा हम ऊपर उठेंगे तो हमको ये हमारा हड़प्पा है, ठीक है ना, ये है हड़प्पा। खैर आप इसको देखिए किसको, धौलावीरा को, धौलावीरा बोले हैं, बालाकोट, और यहाँ पर बगल में नागेश्वर है यहाँ पर। तो यहाँ से जो थी ना ये चीज़ें फेमस, अगर कुछ अगर कुछ वहाँ का जो नागेश्वर और बालाकोट जो जगह था, यहाँ पर लिखा है कि जो शिल्प था ना उसको बनाया जाता था, मुख्य केंद्र था, मतलब वहीं इसका उत्पाद किया जाता था, ठीक है ना। मोहनजोदड़ो हड़प्पा बड़ी शहर को अंदर लगा है, हाँ, निर्माण के विशेष केंद्र थे। ये पर लिखा है ना, ये ये शंख से बनी वस्तुएं जिनमें चूड़ियाँ, करचिया तथा पचिकारी की वस्तुएं सम्मिलित थे, ये निर्माण के विशेष केंद्र थे। ये सब चीज़ें थे ना, जहाँ ये सब चीज़ें कहाँ बनती थी, शंख के बनी वस्तु जिनमें चूड़िया, करचिया, पचकारी, ये भाई साहब तो बालाकोट और नागेश्वर, नागेश्वर और बालाकोट जगहों से मिली है, मतलब वहीं पर ये बनती थी ये चीज़ें।
जहां से यह माल दूसरी बस्तियों तक ले जाया जाता था। इसी प्रकार यह भी संभव है कि चन्हुदड़ो और लोथल से तैयार माल जैसे मनके मोहनजोदड़ो और हड़प्पा जैसे बड़ी शहरों के अंदर ले जाता था। चन्हुदड़ो और मोहन नहीं, चन्हुदड़ो और लोथल से तैयार किए गए माल। देखिए मानचित्र वन में यहाँ पर आपको चन्हुदड़ो दिख रहा है, चन्हुदड़ो और लोथल। साथियों देखिए ये रहा हमारा, देखिए ये रहा लोथल, ठीक है ना, लोथल, और ये रहा चन्हुदड़ो। यहाँ पर मनका बनता था, ठीक, और कहाँ पर जाता था, तो यहाँ पर जाता था मोहनजोदड़ो और हड़प्पा की बस्तियों में जाता था, ठीक है ना, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा की बस्तियों में जाता था, ठीक है ना। उत्पाद केंद्रों की पहचान। लिखा है कि शिल्प उत्पादन के केंद्रों की पहचान के लिए पुरातात्विक सामान्य निम्नलिखित को ढूंढते हैं। साथियों जो शिल्प उत्पादन के जो केंद्र थे ना, वह शिल्प उत्पादन के मुख्य केंद्र थे, तो उसको पहचानने के लिए कुछ चीज़ों को पुरातात्विक खोज रहे हैं। प्रस्तर पिंड, पूरे शंख तथा तांबा अयस्क जैसे कच्चा माल, औजार, अपूर्ण वस्तुएं, त्याग दिए गए माल का टुकड़ा करकट का कूड़ा करकट, यहाँ तक कि कूड़ा करकट शिल्प कार्य के सबसे अच्छे संकेतक में है। उदाहरण के लिए यदि वस्तुओं के निर्माण के लिए शंख अथवा पत्थर को काटा जाता जाता था तो इन पदार्थों के टुकड़े कूड़े के रूप में उत्पाद के स्थान पर फेंक दिए जाते थे। साथियों जहाँ पर मान लीजिए कोई फैक्ट्री है, कहाँ पर कुछ मान लीजिए कि जहाँ पर कोई भी चीज़ बन रहा है तो वहाँ पर जब उसको हम बनाएंगे तो उसकी कुछ उसमें छोटी छोटी चीज़ें कंकरीली बच जाएंगी, तो उसको हम कूड़ा करकट करते हैं, जो बचेगी तो हम उसको वहीं पर छोड़ देते थे, ठीक है ना। हड़प्पा सभ्यता के लोग वहीं पर छोड़ देते थे। कभी कभी बड़े बेकार टुकड़ों को छोटे आकार की वस्तुएं बनाने के लिए कभी कभी बड़े बड़े बेकार टुकड़ों को छोटे आकार की वस्तु बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अब मान लीजिए कभी कभी ना जब हम बना रहे हैं तो टुकड़ा कोई अधिक बड़ा हो गया तो उस उस टुकड़े में से ना छोटा उसको में से उसमें से भी उस उस बड़ा टुकड़ों में से ना छोटा सा सामान बना देते थे लोग। परंतु बहुत छोटे टुकड़ों को कार्यस्थल पर ही छोड़ दिया जाता था। अब समझिए जो बनबे नहीं करेगा, मतलब छोटा से भी छोटा हो गया तो उसको क्या करते थे, उसको वहीं पर छोड़ देते थे।
ये टुकड़े इस ओर संकेत करते हैं कि छोटे विशिष्ट केंद्रों के अतिरिक्त मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा जैसे बड़े शहरों में भी शिल्प उत्पादन का कार्य किया जाता था। साथियों, यह जो टुकड़े छोटे छोटे मिले हैं, इसका मतलब यह अर्थ यह है कि जो शिल्प उत्पादन है ना, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा जैसे शहरों में भी किया जाता था, ठीक है ना। ये आपको दिख रहा है, यह तांबे के कांसे के बर्तन है। देखिए कैसा तसली लेखा दिख रहा है। भाई साहब, हम तो बोल रहे हैं ना, हड़प्पा सभ्यता के लोग जो लोग थे ना, यही लोग थे जो जन्म दोबारा लिए धरती पे। देखिए, माल प्राप्त करने की नीति है। जैसा कि स्पष्ट है कि शिल्प उत्पादन के लिए कई प्रकार के कच्चे माल का प्रयोग होता था। साथियों, बोल रहा है कि शिल्प उत्पादन के कई प्रकार के कच्चे माल का प्रयोग होता है। अब किसी भी चीज़ को आप बनाइएगा तो किसी भी चीज़ को बना, जैसे मान लीजिए आपको गाड़ी बना रहे हैं, आप गाड़ी बना रहे हैं, कार बना रहे हैं, तो उस कार को बनाने के लिए बहुत सी चीज़ों का उपयोग होता होगा, तो कैसे कहाँ से आता होगा। हालांकि कुछ जैसे कि मिट्टी स्थानीय स्तर पर उपलब्ध है। अब साथियों, हम लोग यहाँ पर शिल्प उत्पादन के कुछ बना रहे हैं हड़प्पा सभ्यता के लोग, तो उनको तो माटी तो आसानी से मिल जाएगी, जो कि माटी हर सब सबको मिल जाती है आसानी से। और कुछ अन्य जैसे कि पत्थर, लकड़ी तथा धातु जलोढ़क मैदान के बाहर से क्षेत्रों से मंगाने पड़ते हैं। अब कुछ ऐसी भी चीज़ें थी जो कि लकड़ी थे, पत्थर थे, कुछ कुछ ऐसी भी चीज़ें थे ना जो कि सभ्यता हड़प्पा सभ्यता के लोगों को आसानी से नहीं मिलती थी, जो कि बाहर से मंगवाना पड़ता था। बैलगाड़ियों के मिट्टी से बने खिलौने के प्रतिरूप संकेत करते हैं कि यह सामान तथा लोगों के लिए स्थल मार्गों द्वारा परिवहन का महत्वपूर्ण साधन संभवतः सिंधु तथा इसकी उपनदियों के बगल में बने नदी मार्गों और साथ ही तटीय मार्गों का भी प्रयोग किया जाता था। साथियों देखिए, हम आपको दिखा रहे हैं, ये आपको दिख रहा है यह बैलगाड़ी। आप सोच सकते हैं कि क्या इसका इस्तेमाल नहीं होता होगा दूसरे जगहों से सामान मंगाने के लिए, लकड़ी का पत्थर का इस्तेमाल इस सब चीज़ें के लिए। क्या लग रहा है, यह बैलगाड़ी लेकर नहीं लग रहा है, वही तो ही है। और ऐसे तो अब तो ये तो मान लीजिए ये तो स्थल से हो गया ना, और लोग ना नदी के से ना जो क्या बोलते हैं नदी के किनारे, उसको भी किनारे लोग जा, जाते थे, किनारे किनारे तो लोग इस्तेमाल करते थे इसका बैलगाड़ी का। लिखा है कि उपमहाद्वीप तथा उसके आगे से आने वाला माल।
ठीक है, हड़प्पावासी हड़प्पावासी शिल्प उत्पादन हेतु माल प्राप्त करने के लिए कई तरीके अपनाते थे। हड़प्पावासी शिल्प उत्पादन के माल जो बनाने के लिए जो चीज़ें चाहिए उसको कैसे जुगाड़ करते थे। उदाहरण के लिए उन्होंने नागेश्वर और बालाकोट जहाँ शंख आसानी से उपलब्ध था, हम आपको देखा है ना नागेश्वर और बालाकोट वह समुद्र के किनारे स्थित था, तो वहाँ पर उन लोगों को शंख आसानी से मिल जाता था। बस्तियाँ स्थापित की, ठीक है ना, जहाँ पर समुद्र के किनारे नागेश्वर और बालाकोट था तो वहाँ पर शंख आसानी से मिल जाता था, तो लोग क्या किए वहाँ पर जाके बस्ती बना दिए ताकि उनको शंख आसानी से मिल जाए। ठीक है, ऐसे ही कुछ अन्य पूरा स्थल थे जैसे कि सुदूर अफगानिस्तान में सूरतधोई, अफगानिस्तान में एक सूरतधोई है जहाँ से नहर का अवशेष भी मिला है, ठीक है ना, वहाँ से वहाँ पर भी लोग अपना बस्ती बना दिए क्योंकि वहाँ पर बहुत कीमती माने जाने वाली नीले रंग के पत्थर लाजवर्त मणि के सबसे अच्छे स्रोत के निकट स्थित स्थित है। साथियों देखिए यहाँ पर पहले में तो लोग क्या हुए शंख के लिए नागेश्वर और बालाकोट में जाकर बस गए, और अफगानिस्तान में सूरत हुई जगह पर वहाँ पर नहर रहे, नहर तो थी, वहाँ पर भी मिलता था क्या लाज पत्थर, नीले रंग के पत्थर और लाजवर्त मणि, उसके लिए भी लोग जाकर वहाँ पर बस गए। मतलब कि लोगों को जो चीज़ जहाँ मिल रही थी ना वहाँ पर जाके लोग बस जा रहे थे। लोथल जो कार्नियल कार्निलियन के लिए, लोथल कहाँ पर है तो गुजरात में है। कार्निलियन कहाँ से मिला था तो लोथल से मिला था, वहाँ पर भी लोग जाके बस गए, गुजरात के भड़ोच में है, ठीक है ना। सेलखड़ी दक्षिण रा, दक्षिण राजस्थान तथा उत्तरी उत्तरी गुजरात से। सेलखड़ी पत्थर कहाँ से मिला है भाई साहब तो दक्षिणी राजस्थान मिला और उत्तरी गुजरात से, ठीक है ना। वे धातुएं और धातु राजस्थान से, राजस्थान के स्रोत निकट स्थित है। जो चीज़ें हड़प्पा वासियों को जहाँ पर मिली वहाँ पर जाके लोग अपना घर बना लिए रहने के लिए। शंख के लिए लोग कहाँ चले गए तो भाई साहब नागेश्वर बालाकोट जाके बस गए, और नीले रंग के पत्थर के लिए तो जाके अफगानिस्तान की ओर बस गए, और सेलखड़ी पत्थर के लिए भाई साहब गुजरात और राजस्थान में जाके बस गए। ऐसे ऐसी चीज़ों पे मतलब लोगों को जहाँ चीज़ें जो मिली वहाँ पर जाके लोग बस गए। यहाँ पर बोल रहा है कि कच्चा माल प्राप्त करने की एक अन्य नीति थी राजस्थान के खेतड़ी अंचल तांबे के लिए। राजस्थान के खेतड़ी अंचल जगह है, ठीक है ना, तांबे के लिए प्रसिद्ध था। दक्षिण भारत सोने के लिए प्रसिद्ध था। जैसे क्षेत्र में अभियान भेजना, लोगों ने इन चीज़ों में अभियान मतलब भेजा लोगों को कि इधर से जाके बिजनेस करो, ऐसे ऐसे करो, इधर से लेके आओ। ये सब चीज़ें कहाँ से मिली, तांबे कहाँ से मिली साथियों तो राजस्थान के अंचल खेतड़ी से मिली, ठीक है ना। राजस्थान एक जगह राज्य है, आपको पता है, और वहाँ पर खेतड़ी एक जगह है, वहाँ से तांबा मिला।
इस अभियान के माध्यम से स्थानीय समुदाय के साथ संपर्क स्थापित किया जाता था। अब मान लीजिए कि आप बिजनेस जब कीजिएगा, इधर से उधर सामान हेर फेर बदल कीजिएगा, तो आपको संपर्क तो करना पड़ेगा ना स्थानीय लोगों से। इन इलाकों में यदा कदा मिलने वाली हड़प्पाई पुरावस्तुएं ऐसे संपर्कों की संकेत करती है। खेतड़ी क्षेत्र में मिले साक्ष्य को पुरातत्वविदों ने नागेश्वर जोधपुरा संस्कृति का नाम दिया है। साथियों, जो खेतड़ी क्षेत्र में जो साक्ष्य मिला है ना, पुरातत्वविदों ने उसको ना गणेश्वर और जोधपुरा संस्कृति का नाम दे दिया है, ठीक है ना। इस संस्कृति के विशिष्ट मृदभांड हड़प्पाई मृदभांडों से भिन्न थे। साथियों, जो ये खेतड़ी संस्कृति है, ठीक है ना, ए, क्या बोलते हैं, जोधपुरा संस्कृति, नागेश्वर और जोधपुरा संस्कृति, इनकी जो अथी थे ना, अथी मृदभांड, वह हड़प्पा के मृदभांड से भिन्न थे, मीन्स अलग थे। यहाँ तांबे की वस्तुओं की असाधारण संपदा मिली है। यहाँ पर तांबे की वस्तु जो थी ना बहुत मिली है, ठीक है ना। ऐसा संभव है कि इस क्षेत्र के निवासी हड़प्पा सभ्यता के लोगों को तांबा भेजते थे। ऐसा पुरातात्विक मान रहे हैं कि हड़प्पा सभ्यता को, हड़प्पा सभ्यता के लोगों को यहाँ के लोग तांबा भेजते भेजते थे। तो साथियों, आज की क्लास में हम इसको यहीं पर छोड़ते हैं, ठीक है ना। जब हम आगे क्लास हमारा होगा तो हम आगे इसको करवा देंगे, दो दिन में ही ख़त्म हो जाएगा। फिर इसका हम ऑब्जेक्टिव करवाएंगे, सब्जेक्टिव, फिर ऐसे करते करते इसको हम लोग फिर से पढ़ेंगे, फिर रिवीजन करेंगे, ठीक है ना। ठीक है साथियों, तब ये देखिए, यदि आपको चाहिए पीडीएफ नोट्स फ्री में तो हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक डाल देंगे वीडियो के नीचे में, आप वहाँ ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है ना। ठीक है, रखते हैं, मिलते हैं कल।